Hello, my name is Ved and I welcome you to Program Your Mind. आज Life Wisdom सीरीज में मैं आपके साथ 5 पॉइंट शेयर करने वाला हूं जिनको आप अपने माइंड में प्लांट कर लें तो आपका self belief, self confidence 100 times ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। और आप एक बात को ध्यान रखिएगा कि आपकी जिंदगी में जो आपकी सक्सेस है, जितनी ग्रोथ आप कर सकते हैं, वो उस बात से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि आपका self belief कितना ज्यादा है, आपको खुद के ऊपर विश्वास कितना ज्यादा है। लेकिन इसके पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं चाहता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें so that you can watch every video. बहुत ध्यान से समझेंगे कि जिस एनवायरनमेंट में हमारी अपब्रिंगिंग होती है वो एनवायरनमेंट ट्रेंड लोगों का एनवायरनमेंट नहीं है, यानी कि हमारे पेरेंट्स ट्रेंड नहीं है, हमारे टीचर्स ट्रेंड नहीं है कि उनको किस तरह का कम्युनिकेशन करना चाहिए हमारे साथ। तो ज़्यादातर सिचुएशन में होता यह है कि अननोइंगली लोग आपके self confidence को डिस्ट्रॉय करते हैं, आपके self belief को डिस्ट्रॉय करते हैं। अगर आप किसी इंसान से पूछो कि आपको खुद के सक्सेसफुल होने पे विश्वास ज़्यादा है या डाउट ज़्यादा है, और वो ईमानदारी से जवाब दे, तो आप देखेंगे कि अराउंड 95-96% लोग कहेंगे कि मुझे डाउट ज़्यादा है कि मेरी ज़िंदगी में भी कुछ बहुत बड़ा चेंज हो सकता है, मेरी ज़िंदगी में मैं कुछ बहुत बड़ा अचीवमेंट कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो इन्हीं चीज़ों को चेंज करने के लिए आपको ये 5 पॉइंट समझने हैं। फर्स्ट पॉइंट ये है, जिसे बहुत ज़्यादा ध्यान से समझिएगा, दैट इज दुनिया आपको वो ही समझती है जो आप खुद को समझते हैं। यानी कि अगर आप खुद को एक अनसक्सेसफुल पर्सन समझते हैं, आप खुद को एक ऐसा पर्सन समझते हैं जो सक्सेसफुल नहीं हो सकता, जिसके अंदर पोटेंशियल नहीं है, तो लोग भी आपको वैसा ही समझते हैं। और ये कई बार डिटरमाइन करता है कि आपकी ज़िंदगी में आपकी जर्नी कैसी होगी। तो फर्स्ट पॉइंट आपको जो ध्यान रखना है वो ये है, यानी खुद को सक्सेसफुल इंसान समझना शुरू करिए, महसूस करना शुरू करिए, तभी लोगों की नज़रों में भी आपकी वही इमेज बनेगी और आपका self belief, self confidence grow होता चला जाएगा। Now the second point which is very important, if you do not believe in yourself, who else will believe in you? यानी कि अगर आप खुद के अंदर विश्वास नहीं करते तो आप ऐसा कैसे सोच सकते हैं कि लोग आपके अंदर विश्वास करेंगे? ऐसा कभी भी नहीं होगा। तो self belief आपका खुद का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप खुद पे विश्वास करेंगे तो लोग आप पे विश्वास करेंगे। अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं, अगर आप किसी जॉब के लिए जा रहे हैं और आपको खुद को यकीन नहीं है कि मैं अच्छा परफॉर्म कर पाऊंगा या मेरे थ्रू कुछ चेंज आ सकता है, यहाँ पे कुछ अपग्रेडेशन हो सकता है, तो लोग आपके ऊपर क्यों विश्वास करेंगे? तो ये सेकेंड पॉइंट है जिसको आपको अपने माइंड में डाल लेने की जरूरत है। This is why you need self belief, self confidence, right? Now third point जो एक टूल की तरीके से आपको यूज करना है वो ये है कि जब आप मॉर्निंग में सुबह उठें या जब भी आप अपने आप को आईने में देखें तो अपनी आंखों में आंखें डाल के, यानी कि अपने से नज़रें मिला के ये कहिए कि आई बिलीव इन यू, यानी कि मुझे तुम्हारे ऊपर भरोसा है। क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ऐसा कहा है कि उनको आपके ऊपर भरोसा नहीं है, लेकिन उनकी बातों से उतना फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आप खुद को ये कह देते हैं मुझे अपने ऊपर भरोसा नहीं है, तो ये सबसे ज़्यादा नेगेटिव हो जाएगा। तो इसके अगेंस्ट में आपको करना क्या है कि लुक इनटू योर आईज, अपनी आंखों में आंखें डाल के देखिए और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कहिए कि आई बिलीव इन यू, मुझे आपके ऊपर यकीन है। The fourth point, to be sharpened you need to be around sharp people. यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आप एक स्किल्ड पर्सन हो, आप सेल्फ बिलीफ वाले पर्सन हो, सेल्फ कॉन्फिडेंस वाले पर्सन हो, तो आपका एसोसिएशन वैसा होना चाहिए, यानी आपके आसपास प्रोग्रेसिव लोग होने चाहिए। तो चेक करिए कि क्या आपका एसोसिएशन, क्या आपकी कंपनी प्रोग्रेसिव लोगों की है। आप ध्यान से समझिएगा कि नेपोलियन हिल ने यह बात कही थी कि you are the average of 5 people whom association you keep, यानी कि आप जिन 5 लोगों के साथ अपना ज़्यादातर वक्त बिताते हैं, ज़्यादातर थॉट्स का जो एक्सचेंज करते हैं, उनके ही एवरेज आप होते हैं। तो आपको ये चेक करना है क्या मैं किस तरह के लोगों के साथ में हूँ, मेरे आसपास के लोग प्रोग्रेसिव हैं या नहीं हैं। देखिए, हो सकता है कि आज आपको बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल लोगों का साथ ना मिल रहा हो, लेकिन आप डेफिनेटली ऐसे लोग ढूंढ सकते हैं जो सक्सेसफुल होने के लिए मेहनत कर रहे हैं, जो लगे हुए हैं, जिनका ज़िंदगी में मोड कंप्लेनिंग नहीं है, बल्कि वो अपनी ज़िंदगी में एफर्ट कर रहे हैं, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले चुके हैं और हर रोज़ अपने आप को अपग्रेड कर रहे हैं। ऐसे लोगों की संगत डेवलप करिए, ऐसे लोगों का साथ डेवलप करिए, वो खुद भी प्रोग्रेस करेंगे और आपको भी प्रोग्रेस करने में मदद करेंगे, वो राइट काइंड ऑफ एनवायरनमेंट देंगे आपको, right. And now the fifth point, होता क्या है कि ज़्यादातर हम अपने नेगेटिव चीज़ों को, यानी कि अपने फेलियर्स को देखते रहते हैं। इसके कंपैरिजन में हमें करना क्या है, अपने फेलियर से लर्न करना है। पास्ट में अगर आपने कुछ किया जिसमें आप सक्सेसफुल नहीं हो पाए तो लर्न फ्रॉम इट, उसमें से लर्निंग लीजिए, लर्निंग एटीट्यूड लगाइए। NLP में एक कॉन्सेप्ट है जिसे मैं कहता हूँ रीफ्रेमिंग या फ्रेम्स ऑफ माइंड, किस फ्रेम से आप किसी चीज़ को देखते हैं। तो इसमें लर्निंग फ्रेम लगाइए कि पास्ट में जो मैंने गलती की उस इवेंट को अगर मैं लर्निंग का फ्रेम लगा के लर्निंग के नज़रिए से देखूं तो मुझे लर्न करने को क्या मिलेगा, वहां से लर्न करिए। एंड रीलिव योर सक्सेस, यानी कि पास्ट में जो आपने सक्सेस क्रिएट की है, जो भी अच्छे रिजल्ट्स क्रिएट किए हैं, वो बहुत छोटे हों या बहुत बड़े हों, उनको रीलिव करिए, फिर से वापस याद करिए, रिकॉल करिए, आंखें बंद करके विजुअलाइज करिए कि वो कौन सी चीज़ें थी जिसमें आपको सफलता मिली, और वहां से भी आप लर्न भी करिए और साथ-साथ वो एक्सपीरियंसेस लेके आइए, वो फीलिंग लेके आइए। और जब ये सारा चेंज आप खुद के अंदर कर रहे होंगे, आपका सेल्फ बिलीफ कितना ज़्यादा हाई हो जाएगा। सोचो, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं जिससे आप पूरी तरीके से रिलेट कर लेंगे। आपका कोई बहुत क्लोज वन, मे बी आपके कोई पेरेंट या आपका कोई फ्रेंड या भाई या बहन या कोई और, अगर वो आपको आपकी ज़िंदगी में आज तक आपने क्या-क्या गलतियां की, कहां-कहां आप असफल हो गए, उनकी बातें करें एक घंटे तक, तो आपके ऊपर क्या असर होगा?
और इसके कंपैरिजन में अगर वन आवर वो इस चीज़ में लगा दे कि आपकी ज़िंदगी में आपने आज तक क्या-क्या अच्छा किया, क्या-क्या अचीव किया है, तो इसका असर आपके ऊपर क्या होगा? बिल्कुल आप एकदम सही सोच रहे हैं, क्योंकि जब नेगेटिव बातें की जाएंगी, आपकी कमियों के ऊपर ही सिर्फ फोकस होगा, तो आपका एनर्जी लेवल डाउन हो जाएगा, आपको self doubt आ जाएगा कि पता नहीं मैं ज़िंदगी में कुछ कर भी पाऊंगा या कर भी पाऊंगी या नहीं। लेकिन अगर आप वो पॉजिटिव चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करते हैं, आपकी वो अच्छाइयाँ आपके को शो की जाती हैं, उनके बारे में बात की जाती है, तो आपका confidence इतना ग्रो कर जाता है कि कमियां तो आप वैसे भी दूर कर लेंगे, आप उससे बाहर आ जाएंगे, लेकिन उस confidence के कारण, उस self belief के कारण आप ज़िंदगी में बहुत कुछ कर पाएंगे। तो ये फाइव के फाइव पॉइंट्स आप यूज़ करिए और अपने self confidence को, self belief को हाई करिए। इसे हाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो जो वीडियोज़ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ Life Wisdom सीरीज़ में, और उसके पहले भी मेरी मोर देन 275 वीडियोज़ हैं, वो वीडियोज़ को देखिए। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप वीडियोज़ को ज़रूर देखें। ये मत सोचिए कि ये वीडियो तो आज से दो साल पहले आया था, चार साल पहले आया था। उसमें इतनी ह्यूज नॉलेज है, ऐसी इंफॉर्मेशन है जिसे सुनते सुनते आपकी Life ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। ये आप मेरा यकीन मानिए, मैं आपको पूरे Faith के साथ कह रहा हूं, क्योंकि हर वीडियो को क्रिएट करने में भी मैं उस साइंस को यूज़ करता हूं जिसे NLP, neuro linguistic programming कहते हैं। जो लैंग्वेज मैं यूज़ करता हूं वो डायरेक्टली आपके सबकॉन्शियस को प्रोग्राम कर रही होती है। अगर आप बार बार इन्हें सुन रहे हैं तो वो आपके माइंड को प्रोग्राम करेगी। और हाँ, मेरे पास एक कमेंट आया था किसी का कि सर हमारे गोल्स पूरे हों या ना हो, हमारे ड्रीम्स पूरे हों या ना हो, यूट्यूब से आने वाली अर्निंग से आपके गोल ज़रूर पूरे हो जाएंगे। तो मैंने वहाँ रिप्लाई भी किया और वो मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ कि बीच में मैंने अपने चैनल का मोनेटाइजेशन बंद कर दिया था, क्योंकि मैं चाहता था कि लोगों को इसकी वैल्यू समझ में आए। ये मैं आपकी ज़िंदगी में कंट्रीब्यूट करने के लिए कर रहा हूँ, ना कि अर्न करने के लिए कर रहा हूँ। अर्न करने के लिए मेरे पास और भी सोर्सेज हैं, मेरे कोर्सेज हैं, मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं। जाहिर सी बात है कि जो लोग वीडियोस देखते हैं और ज़्यादा सीखना चाहते हैं वो कोर्स में आते हैं, लेकिन यहाँ पे यूट्यूब से अर्निंग का इंटेंशन नहीं है मेरा। मैंने चैनल का मोनेटाइजेशन इसीलिए बंद कर दिया था कि लोगों को ये मैसेज जाए कि ये पर्सन कुछ अर्न नहीं कर रहा फिर भी कंट्रीब्यूट करने में लगा हुआ है, ताकि आप ये बात समझें। लेकिन बाद में मुझे यूट्यूब की स्ट्रैटेजी समझ में आई कि अगर मोनेटाइजेशन नहीं करते हैं तो यूट्यूब वीडियोस को भी उतना ज़्यादा शेयर नहीं करता, उतना ज़्यादा उसकी विजिबिलिटी नहीं रह जाती, क्योंकि यूट्यूब उससे कुछ अर्न नहीं कर रहा है। तो उसके लिए मुझे वापस मोनेटाइजेशन ऑन करना पड़ा। लेकिन ये वीडियोस आपकी Life में वैल्यू ऐड करने के लिए हैं। अगर इसके चार्जेस की मैं बात करूं तो ये एक एक सेशन जो मैं आपको एक एक चीज़ बता रहा हूं, इसके लिए मे बी ट्वेंटी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड एक सेशन का चार्ज होता है अगर किसी को वन टू वन ये समझाया जाता है। और जब मैं बात कर रहा हूं आपकी आंखों में आंखें डाल के, तो मैं आपकी Life में वैल्यू एडिशन के लिए बात कर रहा हूं। इनकी वर्थ को समझो। ये यूं ही यूट्यूब वीडियोस नहीं बनाई गई हैं, ये कोई ऐसा नहीं है कि कॉपी पेस्ट का कॉन्सेप्ट है। ये वो चीज़ें हैं जो आपकी ज़िंदगी में ट्रांसफॉर्मेशन चेंज क्रिएट कर सकती हैं। Make use of it. मैं आपको बहुत फीलिंग्स के साथ कह रहा हूं क्योंकि I am working on a mission. I want कि आप अपनी ज़िंदगी में वो सक्सेस अचीव करें जो पोटेंशियल आपके अंदर है। मुझे पता है, लेकिन उसे अनलॉक करने की ज़रूरत है, उसे समझने की ज़रूरत है। ये सब कुछ करना शुरू करिए, राइट?
इन वीडियोस को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, क्योंकि मेरी रीच कितनी है, अभी मेरे चैनल पे अराउंड 1,11,000 सब्सक्राइबर हैं, वही मेरी रीच है, लेकिन आपकी रीच बहुत सारे लोगों तक है। ये एक ऐसा इफेक्ट हो सकता है, एक चेन रिएक्शन हो सकता है कि ये चीज़ें लोगों की ज़िंदगी में जाएं और वैल्यू ऐड करें, उनको चेंज करें, उनकी ज़िंदगी में ट्रांसफॉर्मेशन क्रिएट करें। तो शेयर करिए जिनकी आप केयर करते हैं उनके साथ, राइट। और मुझे कमेंट करके बताइए कि आज की इस वीडियो से आपने क्या लर्न किया। ये जो 5 पॉइंट्स मैंने शेयर किए हैं, इसमें से कौन से पॉइंट्स आप पहले से समझते थे, फॉलो करते थे, और कौन से आपके लिए नए हैं, या आपकी लाइफ में कौन सा ऐसा चैलेंज है जिस पे आप चाहेंगे कि मैं वीडियो क्रिएट करूं और मैं आपकी हेल्प करूं, राइट। ये सब कुछ करना शुरू करिए and live the life that you deserve. I will see you in the next video.